हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रश्मि। रश्मि की family kitchen में आपका स्वागत है। तो मैं बनाऊंगी आज arbi ki rasili sabji। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी एंड मज़ेदार सब्जी बनती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इस तरीके से अगर arbi ki sabji बना लेंगे तो दो की जगह चार रोटी खाने पर मजबूर हो जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए, मैंने यहाँ ले ली 500 ग्राम घुइयां। तो इसको मैंने सबसे पहले धुल लिया है, मिट्टी वगैरह लगी होती है, धुलने से ये होता है मुझे इचिंग वगैरह खुजली वगैरह नहीं होती। तो मैंने एक कॉटन का टावल ले लिया है, किचन टावल। तो इसमें घुइयां को रख लिया और इसको अच्छे से मस लेंगे, जिससे कि जो मेरी घुइये के जो छिलके हैं वो हट जाएंगे और मेरी घुइयां जो है आसानी से छिल जाती हैं और हमारे हाथों में खुजली वगैरह नहीं होती। और आप इसको आराम से 2 से 4 बार पटकेंगे और ऐसी मसल देंगे तो इनका जो छिलका है वो हट जाता है। तो एक तरीका आप ये अपना सकते हैं, आप रेजर से चाकू से भी छील सकते हैं। उससे पहले आप कड़वा तेल लगाकर इसको छील सकते हैं, जिससे ये होता है हमारी खुजली नहीं होती हाथों में और इचिंग वगैरह नहीं होती। तो ये तरीका ज़रूर अपना कर देखना, बहुत ही काम आता है। तो इस तरीके से मैंने इन घुइयों को देखिए ऐसा कर लिया। अब इनको हाथों से इनको छील देंगे। तो इस तरीके से मैंने सारी घुइयों को छील लिया है। तो अब मैं इनको काटूंगी। तो मैं इनको धुलने से पहले काटती हूँ, इससे ये होता है जो मेरी घुइयां है तो जो मैं काटती हूँ ना तो चिपचिपी नहीं होती और आसानी से कट जाती हैं। तो इसी तरीके से मैं सारी घुइयां को काट लिया है। घुइयां को काटने के बाद मैंने 3 से 4 बार अच्छे से इनको वॉश कर लिया है। इनका इस जो स्टार्च था वो ख़त्म हो गया है। तो मैंने इधर लहसुन की कलियों को काट लिया है बारीक। इधर कढ़ाई को कर लिया है गरम। इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल को गरम करेंगे। तेल को गरम करने के बाद इसमें डालेंगे मेथी दाना और मेथी दाना थोड़ा क्रैक हो जाए तो डालेंगे जीरा। जीरा क्रैक हो जाए तो इसमें डालेंगे हींग एक चुटकी और डाल देंगे ये लहसुन की कलियां। और, और इनको लहसुन को इनको ब्राउन करना है। तो मैंने देखिए लहसुन को ब्राउन कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे ये कटी हुई घुइयां, जिसे arbi बोलते हैं। तो इनको मैंने ऐड कर दिया। अब इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये घुइयों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इनको मीडियम गैस पर अच्छे से 4 से 5 मिनट आराम से इनको ब्राउन होने तक फ्राई करिए। तो इससे जो हमारी घुइयां है ना बड़ी टेस्टी भी बनती हैं और बहुत ही जल्दी पककर तैयार होती है। तो इसी तरीके से मैंने बीच-बीच में चलाते हुए घुइयों को फ्राई कर लिया है, तो भून लिया है। तो इसमें अब ऐड करेंगे मसाले। तो इसमें मैंने डाल दिया है आधी चम्मच हल्दी मसाला, तो इसको डाल दिया है। इसमें डालेंगे आधी चम्मच धनिया मसाला और डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च, तो थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च, जिससे कि थोड़ा कलर अच्छा आता है। और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए मैंने तीन से चार मिनट इसको फ्राई कर लिया है, जिससे कि देखिए मेरी घुइयां का कलर देखिए बड़ा ही अच्छा आया है। और मैंने ऐड कर दिया है ग्रेवी के हिसाब से इसमें पानी। आप जिस हिसाब से ग्रेवी चाहिए उसमें तो पानी डाल सकते हैं। और इसको मीडियम गैस करते हुए मैंने ढक दिया है। तीन से चार मिनट इसको पकने देंगे। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं, तो सब्जी को खोलकर देख लेना है और सब्जी को मुझे इसको चला देना है। और ये घुइयां जो हमारी पक रही हैं उसको एक घुइयां लेके आप चेक भी कर सकते हैं कि घुइयां मेरी कितनी पकी हुई है। तो देखिए घुइयां मेरी 80 परसेंट पक चुकी है। तो मैंने इसको फिर से दोबारा से ढक दिया है, तीन से चार मिनट इसको पका लिया है। तो देखिए मेरी घुइयां का कलर देखिए, मैंने मीडियम से कम गैस पर इसको दो से तीन मिनट और पका लिया। तो देखिए घुइयां मेरी बिल्कुल बनकर रेडी है। तो मैं इसको एक बार चला दे रही हूँ। तो इसकी अब गैस कर देंगे बंद। तो आप हमेशा ये याद रखा करें, जब भी कोई भी सब्जी रसीली बनाया करें तो मीडियम से कम गैस पर आराम से सब्जी को बनाएं, तो हमारी जो सब्जी है बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो ये तरीका सब्जी कोई भी हो, सादा सिंपल सब्जी हो, उसको आराम से पकाएं तो बड़ी ही टेस्टी सब्जी भी बनकर तैयार होती है। कम तेल मसालों से भी सब्जी को बहुत ही टेस्टी बनाया जा सकता है। तो इसी तरीके से मेरी रसीली घुइयां की सब्जी बनकर रेडी है। तो मैंने इसको देखिए निकाल लिया है, बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो आपको कैसी लगी है मेरी रसीली घुइयां की सब्जी? तो पसंद आए तो एक लाइक तो ज़रूर कर देना। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।